डॉल्पा तेडी वेर में स्नाइपर पन स्कूल मज्जिदों में टेरर नेटवर्प हमस्की होवनाक साजश IDF के खिलाफ बोड़ा प्लान गाजा में हमास का रियाप्शन देख इस्रैली सेना के होश उड़े हुए है इस्रैली सेना की बंबारी के बीच हमास ने गाजा में जो व्यू रचना की है बैना में नेतन याहू के पास उसका कोई तोड नहीं देख रहा इस्रैली सेना जिस ओर मूव कर रही है हमास ने उस रास्ते में बंब फिट कर दिया है ये सही है कि 19,000 फिलिस्तीनियों की मौत हुए लेकिन इस्रैली सेना की जीरो डेथ वार की स्ट्रेटजी के भी पर अच्छे उड़ गए है हमास के इस जबरदस्त प्रतिक्रिया के वज़े से ही 27 अटूबर से यानि जब से इस्रैल ने घाजा में जमीनी हमले शुरू किया है 121 इस्रैली सेनिकों की मौत हो गई है ये आकड़ा हमास ने नहीं बलकि इस्रैली सेना नहीं जारी किया है 40 से 45 किलोमेटर लंबी और 6 से 10 किलोमेटर चोड़े घाजा पट्टी में हमास ने ऐसी कौन सी तैयारी कर रखी है कि इस्रैली सेना घाजा पर अब तक कबजा पाने में असमर्थ रही है हमास ने ऐसी कौन सी हत्यार जुटा रखे हैं जिसका जवाब इस्रैली सेना के पास नहीं है हमास के लड़ाकों ने पूरे घाजा में फैली सुरंगों की रचना कैसे कर रखी है कि इस्रैली सेना उनमें घुसने से पहले ही मात खा रही है इन सारे सवालों का जवाब डीटेल में दिखाएंगे अभी हमास ने इस्रैली सेना के खिलाफ जो चक्रवियो रचा है उसे देखिए हमास नए नए तरीकों से आईडियाफ के जवानों पर हमले कर रहा है हमास के आतंक्यों ने गोड़ियों के अंदर बम भर कर उसमें रोने की आवाज निकालने वाले स्पीकर लगा दिये है उनकी कोशिश थी कि इस्रैली बंदुकों की दलाश कर रहे आईडियाफ के जवान उसे बच्चों के रोने की आवाज समझेंगे जैसे ही उनके पास आएंगे बंब के धमाके में मारे जाएंगे लेकिन हमास डाल डाल खेल रहा है तो इस्रैल पाद पाद इस्रैल इंटेलिजन्स यूनिट ने इस साजिश का पता लगा के अपने जवानों को अलर्ट कर दिया जिसके बाद दिस्पूजल स्कॉइर्ड में उन्हें निश्क्रे कर दिया इस्रैली सेना ने दाबा किया है कि हमास गुडियों और बच्चों के बैक पैक्स को जान बूच कर एक सुरंग शॉट के पास रखा था जो एक बड़े टरनल नेट्वर्क से जुड़ा हुआ था इस्रैली सेना ने उस्तिलाकी की तलाशी ली और खात लगा कर किये गए हमले के साथ साथ ख्षत्र में हमास की खुफिया जानकारी और टैंक रोधी ठिकानों का भी परदाफाश किया IDF ने दाबा किया था कि हमास के आतंकियों ने टेडी बियर के अंदर स्नाइपर राइफल और बम छिपाये हुए थे इन टेडी बियर को लेकर आतंकी आम लोगों के बीच रहे थे इसके अलाबा घाजा के कई स्कूलों और मस्जिदों के नीचे टरनल नेट्वर्क भी मिला है इसके जरी आतंकपादी सुरक्षित आबाजाही कर दे इतना ही नहीं हमास ने इस्रेली सेना के नजर से बचाने के लिए स्कूल में हथियारों का गोदाम बना रखा दे हमास के पास बिना शक इस्रेल वाला वेपन पावर नहीं है लेकिन हमास के पास हथियारों में घरेलू रौके अफग्रेड़ेट एक एक फोर्टी सेवन और सोवियत संग के दौर के मशीन गन के अलावा कई सस्ते नए और चोरी किये हुए हथियार है कई ऐसे एडवांज हथियार भी मिले हैं जिनकी सप्लाई इरान ने की तो कुछ ऐसे हैं जिनका निर्मान उत्तर कोरिया में किया गया ये जानना भी बेहत दिल्चस्प है कि हमास की पसंदीदार राइफल कौन सी है सोवियक दोर में निर्मेट 7.62 मिलीमीटर कैलिबर वाली AK-47 असॉल्ट राइफल हमास का सबसे पसंदीदा हथियार है आतंकी इसकी मदद से कई राउंड तक गोलियों की बौचार करते हैं इसके अलाबा SVT, Dragono, Groove Semi Automatic 7.62 मिलीमीटर कैलिबर स्नाइपर राइफल का इस्तिमाल हमास 20 किलोमीटर दूर से हमला करने के लिए कर रहा है हमास के ट्रक भारी मशीन गन M2 ब्राउनिंग HMG से लैसे हैं ये पैदल से ना हलके वक्तरबंद वाहनों और कम उडान वाले विमानों को आसानी से निशाना बना सकते हैं ये समझना बहुत जरूरी है हमास जैसे संगठनों के पास जो भी हतियार हैं वो या तो इरान से आए हैं या हमास ने स्मगलिंग से उसे मंगाया है या सोवियत दोर के हैं इन हतियारों से हमास इस्रेल को नुकसान तो पहुचा रहा है 9 किलो वाला RPG-7 रॉकेट प्रोपेल्ड ग्रेनेट लॉंचर हमास का फेवरिट है ये काफी सस्ता और उप्योग में आसान है सोवियत संग का बना ये हतियार कंधे पर रहता है और एक क्यूब से रॉकेट दाखता है ये रॉकेट आसानी से 200 से 700 मीटर की दोरी पर मौजूद टैंकों को आसानी से तबाह कर सकता है हमास को इस्रेली सेना की ताकत का अंदाजा है इसलिए हमास ने 2014 से ही इस्रेली हमले का ब्रतिकार करने की तैयारी शुरू करती थी जिन सुरंगों को नश्ट करने की बात हो रही है या नश्ट की जा रही है ये सुरंगे दुनिया के लिए जूबा है सोचे जरा 40 से 45 किलोमेटर लंबी और 6 से 10 किलोमेटर चौड़े घाजा पट्टी में जमीन के नीचे हमास में 500 किलोमेटर लंबी सुरंग खोद रखी है इन सुरंगों में हमास की जान बस्ती है इनके हत्यार, इनके लड़ाके, इनके नेता, सारे सुरंगों में शरण पाते हैं जहां तक सुरंगों के सफाय की बात है, तो इस्रेल ने बहुत सी सुरंगों को मठिया मेट कर दिया है लेकिन अभी ऐसी कई सुरंगे हैं जहां अब भी इसरेल की सेना नहीं पहुँच पाई है इन सुरंगों को नश्ट करने के लिए अब इसरेली सेना इनके भीतर समंदर का पानी छोड़ रही है हमास का बचना मुश्किल लेने नामुम्किन है लंबे वक्त तक हमास के टिके रहने की कोई संभावना नहीं देख रही है इराग जिससे सबसे जादा हत्यार मिलने की हमास को उम्मीद थी उसने साथ छोड़ दिया है लहाजा हमास फंस गया है बाकि किसी भी अरब देश से उसे कोई मदद नहीं मिल रही जबकि इस्रेयल को अमेरिका से सीधे हत्यारों की सप्लाई हो रही है नतीजा जमीन पर देख रहा है इसरेयल की होर से ताबर तोड हवाई हमलों ने घाजा के कई शहरों को खंडैर में तब्दील कर दिया है पलाई कर दिया है लुए जिस बिख्ड़रों लुए लुए अहल чисто, अ कि अव Beschलत लो र्रीज है 7. अव स्थभब 2. वलत अबसत 5. अव्दड़ 2. विर banging 2. विर दाजा हमले में करीब 40 से जादा लोगों की मौत हो गई है सेंट्रल घाजा के एक शरणार्थी शिवे पर हुए हवाई हमलों में करीब 33 लोगों की जान चली गई है इनमें 14 महिनाएं और 4 बच्चे शामिल थे रफाज शहर में हवाई हमलों में करीब आठ लोगों की मौत हो गई है हर बीते दिन के साथ इसरेल गाजा पर अपना नियंत्रल बना रहा है खान योनुस में इस वक्त इसरेली सेना भीशन बंबारी कर रही है खान योनुस से नहीं गाजा के कई बड़े शहरों पर इसरेली सेना ने हमले तेज कर दिये है इसरेल के ब्रधान मंत्री बेनमिन नेतन्याहू को बहुत गोर से सुनी क्योंकि जिन्हें योद्वेराम के उमीद देख रही है उन्हें बहुत निराश होना पड़ेगा बंदकों की मौट की हमास वाली धमकी का इसरेल के ब्रधान मंत्री बेनमिन नेतन्याहू के ओपर कोई असर नहीं देख रहा है इसरेल फिलस्तीन की जंग देखते देखते काई पीडियां गोजर गजर गए लेकिन दो हजार तेश में जिस तरीके से योद्चड़ा है उसमें तबाही की नई कहानी लिखती है इसरेल इस इरादे के साथ मैदान में उतरा है कि हमास के अंतिम आतंकी के जंदा रहने तक गोली चलाते रहना है जबकि हमास इसकी कोशिश कर रहा है कि बीते सालों के दरब बंधकों के नाम पर वो युद्ध विराम करवाएगा संयुक्त राश्ट में आवाज उठाएगा और विश्व विरादरी से इसरेल पर दबाव बनवाएगा कि वो हमास पर हमला नहीं करे हमास की ये कोशिश आंशेक रूप से रंग भी ला रही है अमेरिका ने इसरेल को दो टूक कहा है कि हमास के आतंकियों को मौत की नीब सुलाने के दौरान ये खयाल रखा जाए कि किसी आम फिलिस्तिनी की इसमें मौत ना हो लेकिन युद में इसरेल इस कदर उलजा हुआ है कि अपनों तक को पैचानने में इसरेली सेना से बूल हो रही है इन तीन युद्धों को हमास ने 7 अक्तूबर को बंधक बना लिया था इसरेली सेना ने गाजा पर हमला किया और 22 लाग फिलिस्तीनियों के भविश्यका क्या होगा। इस सवाल का जवाब नेतनियाहू के पास नहीं है, क्योंकि इसकी तैयारी में अमेरिका जुट गया है। जो बाइडन का कहना है कि वो एक नई फिलिस्तीनी प्राधिकरण देखना चाहते हैं, जिसे मैमूद अब्बास 2005 से चला रहे हैं। बाइडन चाहते हैं कि संगर्ष समाप्त होने के बाद नई फिलिस्तीनी प्राधिकरण घाजा में कारेभार समाले है। घाजा में आखरी बार चुनाओ 2006 में होए थे। इस चुनाओ में हमास को जीत मिली थी। लेकिन हमास ने सरकार बनाते ही महमूद अब्बास की फटै पार्टी के निताओं के खलाफ हिंसा शुरू कर दी थी। इस हिंसा में फिलिस्तीनी प्राधिकरण और फटै के हजारों कारेगर्ता मारे गए। इस हिंसा के बाद मैमूद अबबास ने हमास के प्रमुक इसमाइल हानिया को पद से हटा दिया था लेकिन हानिया ने इससे इंकार करते हुए फिलिस्तिनी प्राधिकरण से अपना रिष्टा तोड़ लिया था घासा का क्या होगा ये तभी तै होगा जब युद्ध समाब्ध होगा या युद्ध विराम होगा और ये दोनों सूर्थें फिलहाल तो कम से कम नहीं देख रहे हैं हाँ एक बात जो अब तक युद्ध के दोरान देखी गई वो ये कि अरब वॉर्ड का कोई भी देशो हमास के साथ जमीन पर युद्ध लड़ने के लिए तैयार नहीं है ना ही खुल कर मदद देने के लिए राजी है यमन के हूथी विद्रोहियों के हमले या लेबनान के ह एजबुल्ला लड़ापों के अटैप इसरेल को रोख पाने में समर्थ नहीं है और इसरेल तब ही यो दविराम करेगा जब हमास के अंतिम आतनकी को मार कर वो घाजा पर कबजा कर ले